तो kenopanishad के पिछले बार हमने फर्स्ट पार्ट किया था, आज kenopanishad का सेकंड पार्ट शुरू करेंगे। वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हर upanishad की अपनी एक स्टाइल होती है और kenopanishad की भी अपनी एक स्टाइल है जिसमें वो काफी मिस्टीरियस ढंग से या थोड़ा ऐसा लगता है जैसे कोई कॉन्ट्रडिक्टरी वर्ड यूज करके बात करते हैं। हर ऋषि की, हर राइटर की अपनी अपनी ऑथर की अपनी अपनी स्टाइल होती है। आज भी उसी तरह के कुछ इंटरेस्टिंग वे में kenopanishad की, की जो अपनी एक यूनिक स्टाइल है उससे जो बात है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। <clears throat> तो ये द्वितीय खंड है, मंत्र है, पहले मैं बोल लूं। यदि मन्यसे सुवेदेति दभ्रमेवापि नूनं त्वं वेत्थ ब्रह्मणो रूपं यदस्य त्वं यदस्य देवेष्वथ नु मीमांस्यमेव ते मन्ये विदितम्। जब पहला अध्याय पूरा हो गया, पहला खंड, तो हो सकता है आपको समझ में, आपको लगा हो कि अच्छा हम समझ गए <laughs> ब्रह्म क्या है। शिष्य को लगता है कि अच्छा मैंने समझ लिया। कैसे? मैंने वेद पढ़ा, Upanishad पढ़ा, दर्शन शास्त्र पढ़ा, ज्ञानियों के साथ बैठा, प्रवचन सुना, शास्त्र पढ़ा, तो अब मैं समझ गया आत्मा क्या है, ब्रह्म क्या है, सब समझ गया। गुरु कहता है यदि मन्यसे सुवेद इति, अगर तुम्हें लगता है कि तुम इसको ठीक ठीक जान गए हो, दभ्रमेव अपि, इसका मतलब तुम बहुत ही कम जानते हो। नूनम त्वं वेत्थ ब्रह्मणो रूपम, तुम उस ब्रह्म का, परमात्मा का जो स्वरूप है उसको बहुत ही कम जानते हो। यदस्य त्वं, वो जो ज्ञान तुम में है ब्रह्म के बारे में जो तुम्हारा जानकारी है, अस्य देवेषु अथ, और जो ब्रह्म का ज्ञान दूसरे एनलाइटेंड लोगों में है, आत्मज्ञानी लोगों में या नेचर में है, ये मीमांस्यमेवते मन्ये विदितम, मुझे लगता है तुम्हें उसके ऊपर और ज्यादा सोचने की, समझने की जरूरत है। मीमांस्य means it is worth to think और it is it is worth to be inquired into. इसके बारे में और सोचने, समझने, जानने, विचार करने की जरूरत है। मीमांस्यमेव।
यदि तुम्हें लगता है कि तुम जान गए हो, अब ये जो जान गए हो ना, अगर आप सर्वे करो दुनिया में कितने लोग भगवान को जानते हैं, देख लिया है, समझ लिया है, तो जो रिलीजियस लोग हैं उसमें आपको मोर देन 50% कहेंगे हम भगवान को जानते हैं। कुछ लोग तो आगे भी बढ़ जाएंगे, हमने देखा भी है। और आपके अगल बगल में लोग मिलते हुए बोलेंगे जी स्वप्न में दर्शन दिया, भगवान शिव ने दर्शन दिया, कृष्ण ने दर्शन दिया, देवी माँ ने दर्शन दिया, दर्शन दिया, है ना। खैर उन सब के लिए एक ही वर्ड है, वो झूठे हैं, फरेबी हैं, दे आर फ्रॉड, है ना, और दे आर लायर्स। खैर उनकी डिस्कशन नहीं करना। जैसे होता है ना, एक आम सोसाइटी होते हैं और कुछ चोर डाकू शैतान होते हैं, ये वो चोर डाकू शैतानों में गिने जाते हैं जिनको सपने में भगवान दिखते हैं या भगवान दिखते हैं। या तो अगर आप कहेंगे नहीं वो बेचारे अच्छे लोग हैं, इसका मतलब they have some mental problem. There are two things only, या तो उनमें मेंटल प्रॉब्लम है, या वो झूठ बोलते हैं, या फ्रॉड करते हैं। There is no third way to explain them. अब हम आते हैं रियल लोगों के बारे में जो ऑनेस्ट लोग हैं। शास्त्र पढ़ने के बाद, चीजों को समझने के बाद, इवन थोड़ी साधना करने के बाद, जो भी भक्ति उपासना साधना वगैरह करने के बाद, हो सकता है किसी लेवल पर हमें लगे, ऑनेस्टली मैं उन फ्रॉड की बात तो छोड़ दीजिए, आपको लगे कि मैं जान गया हूं वो आत्मा क्या है, ब्रह्म क्या है। प्रिटेंड करने के लिए नहीं, हम जिसकी बात अभी कर रहे थे वो तो सब प्रिटेंडर है। हो सकता है आपको लगे। गुरु कहता है यदि मन्य से कहीं से भी तुम्हें अगर लगता है जेन्युइनली, कोई ड्रीम सपने में वाला नहीं, अगर जेन्युइनली साधना के माध्यम से तुम्हें यह लगता है कि तुमने उसको जान लिया है, दभ्रमेवापि त्वं वेत्थ ब्राह्मण रूपम, तुम तो फिर तो ब्रह्म का बहुत ही छोटा सा हिस्से को जानते हो। चलिए हम Brahmagyan को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं, नॉर्मल ज्ञान पर आते हैं। आप फिजिक्स में एक्सपर्ट हैं, केमिस्ट्री में है, इकोनॉमिक्स में है, पॉलिटिक्स में है, फिलोसफी में है, किसी भी सब्जेक्ट में, थियोलॉजी में है, किसी भी सब्जेक्ट में आप मास्टर हैं। आप भी सब किसी ना किसी प्रोफेशन में जुड़े हुए हैं। इवन जो चलो कोई ज्ञानी नहीं पर वो स्किलफुल है, उसको ट्रिक पता है कि चीजों को है, जैसे मैकेनिक्स होते हैं, है ना, प्लम्बर्स होते हैं, तो they know how to fix the problem. जैसे जैसे आप उस चीजों में मास्टर बनते जाएंगे ना, आपकी एबिलिटी बढ़ती जाएगी या ज्ञान बढ़ता जाएगा, आप अंदर से फील करते जाएंगे मैं कुछ नहीं जानता हूं। पब्लिक में जब आप बोलेंगे, स्पीच देंगे, बुक्स लिखेंगे, पब्लिक कहेगी आप बड़े ज्ञानी हैं। आप जब दूसरों के प्रॉब्लम फिक्स कर देते हैं, लोग कहेंगे आप बहुत एक्सपर्ट हैं, मास्टर हैं। पर आप खुद जानते हैं कि आप कितना कम जानते हैं। ऐसा क्यों? जैसे ही आपको किसी भी सब्जेक्ट में रियल नॉलेज होता जाएगा, आपको पता चलेगा ज्ञान कितना बड़ा है और मैं जो जानता हूं उतना कम है। बात इतनी है, मेरे फेवर में इसीलिए आ जाता है क्योंकि बाकी लोगों को कुछ नहीं पता और मेरे जैसे कम जानने वाले के लिए लोगों को लगता है वो बहुत जानता है। वो संस्कृत में श्लोक है, जहां पर बड़े बड़े पेड़ नहीं होते, घास होते हैं, वहां घास भी पेड़ कहलाता है। है? रेगिस्तान में जो छोटे छोटे कंटीले पेड़ होते हैं, या अगर 10-20 कंटीले, कंटीले समझे जो थॉर्नी जो प्लांट्स होते हैं, वो कहते हैं देखो जंगल है। <laughs> तो जहां क्योंकि आम लोगों को बहुत पता नहीं होता, जब हम उनके साथ कुछ काम करते हैं, कुछ उनके प्रॉब्लम फिक्स करते हैं, तो फिर लोगों का इसी तरह का परसेप्शन बनता है। पर जो खुद ज्ञानी है, अगर उसके अंदर ज्ञान है, उसको अंदर से ये फील होगा कि वो कितना कम जानता है। यहां तक कि आप एक सब्जेक्ट ले लीजिए, कंप्यूटर साइंस लीजिए, मेडिकल साइंस लीजिए। अब कंप्यूटर साइंस में भी अलग-अलग सेक्शन बन गए, सॉफ्टवेयर का, ये हार्डवेयर का, सॉफ्टवेयर में भी ये गेम्स का, ये, ये आ, उसके जो कॉर्पोरेट का, और उसी को सीखते सीखते आपकी जिंदगी बीत जाती है। एक्सपर्ट बनते बनते आपको बाकियों के बारे में सुपरफिशियल थोड़ा बहुत नॉलेज हो सकता है, पर कुछ नहीं पता।
माँ ने अपने बेटे से पूछा, बेटे तुम किस चीज का एक्सपर्ट हो? माँ ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं होगी। बोला मैं कंप्यूटर का एक्सपर्ट एक्सपर्ट हूँ। तो बोला देखो ये जरा ये कंप्यूटर मेरा काम नहीं कर रहा है, खराब है, ठीक करो। तो देखा, बोले मम्मा ये मेरा काम नहीं है, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, ये हार्डवेयर का प्रॉब्लम है। <laughs> पापा ने पूछा बेटी को, बेटी क्या हो जी? मैं डॉक्टर हूँ। पापा ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है। बोले तुम्हारे तो शहर में बहुत नाम है, तुम, हाँ जी बहुत नाम है, लोग बहुत बड़ा मानते हैं। अच्छा देखो ये मेरे स्किन प्रॉब्लम है, वो ठीक नहीं हो रहा है। पापा मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ, <laughs> है ना। वो कार्डियोलॉजिस्ट मेडिकल साइंस का एक स्कूल है, उसी स्कूल में उसकी जिंदगी बीत जाती है, बाकियों के बारे में उसकी ज्ञान नहीं हो पाता है। इतना ज्ञान है, इवन उसी कार्डियोलॉजी में ही इतने ज्ञान है कि उसको बहुत बड़े कार्डियोलॉजिस्ट होने के बाद भी बहुत सारे चीजों में वो हेल्पलेस है, क्या करूं, इसके बारे में कोई मेडिसिन नहीं, कोई डिस्कशन नहीं। मेरी बात समझ में आती है? किसी भी ब्रांच ऑफ नॉलेज हो, वो उसी ब्रांच में आप एक्सपर्ट बन जाएं तो भी कम पड़ जाता है। इसीलिए कहते हैं ज्ञान अनंत होता है, लिमिटलेस है। इसलिए तुम कोई भी अगर दावा करे कि मैं जानता हूं, मैं मेरे से ज्यादा कोई जानता नहीं, आंख उसको मत बोलिए, बोल भी नहीं सकते, आपको भी लगेगा कि क्या किसी से हम दुश्मनी लें, पर आंख बंद करके मान लीजिए कि बेवकूफ होगा, टेंथ पास होगा उस सब्जेक्ट में, कुछ नहीं जानता होगा। वो संस्कृत में बड़ा सुंदर श्लोक है, यदा किंचित् ज्ञोऽहं द्वीप इव मदान्ध समभवम्, यदा किंचित् किंचित् बुधजन सकाशादवगतम्, तदा मूर्खोऽस्मीत्यभवदवलिप्तं मम मनः। कहते हैं जब मैंने थोड़ा सा जाना तो मैं तो मतवाले हाथी की तरह हो गया। मतवाला हाथी जानते हैं, जो जवान हाथी होता है ना, यंग एलिफेंट, तो वो उसके पता कैसे चलेगा, जवान हाथी उसके मुंह से एक तरह के वो लिक्विड निकलता है, बहुत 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 ज्यादा स्मेल भी करता है, स्ट्रांग स्मेल होता है। तो हाथी बड़ा मतवाला होता है, कहीं भी जाता है, इधर जाता है उधर जाता है, नो केयरलेस, हु केयर्स।
मतलब मैं वैसे ही हो गया, बुखार चढ़ गया मानो, गर्मी आ गई, कहते ना गर्मी चढ़ गई है, पावर से, पैसे से। फिर बोला यदा किंचित किंचित बुध जन सकाशादवगतम, और जैसे ही मैं थोड़ा थोड़ा ज्ञानियों के साथ बैठने लगा, बड़े बड़े ज्ञानियों के साथ, तो मेरा वो जो बुखार था ना, वो धीरे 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 कम होने लगा और बिल्कुल ठंडा पड़ गया। मैं तो अब ऐसा लगता है जैसे मेरे अंदर जान ही नहीं है। तो मतलब ज्ञान जितना कम होगा व्यक्ति उतना ज्यादा उछलेगा। इसीलिए कहते हैं कम जानने वाला आग से भी खतरनाक होता है, कम जानने वाला जहरीले सांप से भी खतरनाक होता है, है ना। तो और एक श्लोक बताते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं अज्ञ सुखमाराध्य सुखतरमाराध्यते विशेषज्ञ ज्ञानलव दुर्विदग्ध ब्रह्मापितम नरम नरंजयति। जो अज्ञ होता है ना, इग्नोरेंट होता है, उसको समझाना आसान है, और जो बहुत ज्ञानी है उसको समझाना भी आसान है। ये जो ज्ञानलव दुर्विदग्ध, जो थोड़ा सा जानता है और अकड़ता है कि मैं सब जानता हूं, उसको तुम तो छोड़ो, मैं तो छोड़ो, खुद परमात्मा भी आ जाए नहीं समझा सकते। क्यों? अब ये तो खैर हंसने की बात है, पर इसके बीच में एक साइकोलॉजी काम करता है। जब मैं ये मानने लग जाता हूं ना, मैं जानता हूं, तो मेरे दरवाजे बंद हो गए, बाहर से कोई भी चीज आने का। यहां तक कि मैं किसी पब्लिक डिस्कोर्स में बैठा भी हूं, मजबूरन बैठा हूं या जैसे भी बैठा हूं, बोलने वाला व्यक्ति कितना भी ज्ञानी हो, कितना भी ज्ञान की बातें बोलता हो, सबको फायदा हो रहा हो, तुम्हें नहीं होगा, तुम्हें एक समझ में भी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि तुम बैठे तो हो, सुन तो रहे हो, तुम्हारे दिमाग में चल रहा है ये क्या बोलेगा, ये तो मुझे पहले से पता है, ये तो मुझे पहले से पता है, ये सब पता है, क्या बोलेगा, क्योंकि मुझे पता है, पता है। जब बोलते जाते तुम्हारा माइंड ब्लॉक्ड होता जाता है, ब्लॉक्ड होता जाता है। कान में तो आवाज पड़ता है पर कान के नीचे से नहीं उतरता, और आपको कुछ नहीं सुनाई दिया है, <laughs> अंदर तो कुछ गया ही नहीं, समझ में क्या आएगा। बुक्स भी पढ़ते हो विद this attitude कि मुझे आता है, तो बुक्स तो आप सौ पेज पढ़ जाओ पर आपको कुछ नहीं पता चलेगा। It's a psychological problem.
वो आपको ब्लॉक कर देता है। इसीलिए प्राचीन काल में जो हमारे शास्त्रों में आता है, जब भी आप गुरु के पास या कुछ सीखने जाओ, कोई भी नई चीज सीखने जाओ, ये सोच के जाओ कि मुझे कुछ नहीं पता। इवन आपने उसके बारे में हजारों किताबें पढ़ा हो तो भी अगर आप एक घंटा लगा रहे हो किसी से सुनने के लिए, ये सोच के बैठो कि वो मैं कुछ नहीं जानता। The moment you started to think ये जो बोलने वाला है टॉपिक पर, ये तो मैं पहले से जानता हूं, इवन आप जानते भी हैं, तो भी अगर आपको लगता है कि मैं जानता हूं, वो जो भी कहेगा समझना तो दूर की बात, आपके अंदर जाएगा ही नहीं। और अगर आप ओपन माइंडेड होकर बैठते हो, इवन आप सबको जानते हो, तो भी पता चलेगा। इवन स्पीकर कितना भी आपसे कितना कम जानता हो, अगर आप उसको ध्यान से सुनते हो विथ ए ओपन माइंड, वो एक घंटे में क्या पता चार पांच चीजें आपको ऐसी मिल जाएगी जो आपको कोई काम की चीजें हो, जो आप नहीं जानते थे या नहीं मानते थे, या आपको ऐसा चीज क्लिक नहीं कर रहा था। बात समझ में आती है? ये बहुत जरूरी चीजें समझना लाइफ के लिए। Brahmagyan तो छोड़िए, नॉर्मल लाइफ में भी ये बहुत जरूरी चीज होती है। इसलिए जितने भी लोग ज्ञानी होते हैं किसी भी सब्जेक्ट में, वो हमेशा झुके हुए होते हैं। झुके मतलब उनके अंदर ह्यूमिलिटी ज्यादा होती है, मैं नहीं जानता हूं, और हमेशा इसी मूड में रहते हैं कि मुझे कहां से क्या सीखने को मिल जाएगा। जो ज्यादा जानते हैं उनके अंदर ये एक लक्षण होता है कि कहीं भी जाओ कुछ सीखने को उनको मिल जाता है, and they are always ready to accept कि ये मुझे सीखने को। जब आप बोलते हो कि मैंने ये सीखा या सीखने को मिला, what does it mean? कि मुझे इसके बारे में पता नहीं था। तो you are accepting that you were ignorant before that. ये जो इग्नोरेंस की एक्सेप्टेंस है ना, ये सिर्फ वीर पुरुष, वीर व्यक्ति कर सकते हैं। वीर समझते हैं जो जो बहुत स्ट्रांग हो। और स्ट्रेंथ, नॉलेज में स्ट्रेंथ कहाँ आता है? नॉलेज से आता है, ज्ञान से। तो जितना आपका ज्ञान बढ़ेगा, आपके अंदर स्ट्रेंथ उतना बढ़ेगा टू एक्सेप्ट कि मैं नहीं जानता हूं, नहीं जानता हूं, नहीं जानता हूं। चलिए, ये तो लंबा चौड़ा इंट्रोडक्शन हो गया, पर इसी इंट्रोडक्शन के बेस पर आज के पांचों मंत्र चलेंगे।
गुरु शिष्य को बोलता है, अगर तुम्हें लगता है कि तुम उस ब्रह्म को जानते हो, इसका मतलब तुम बहुत थोड़ा जानते हो। क्यों थोड़ा जानते हो? मछली समुंदर के अंदर रहता रहता है ना, मछली समुंदर को जानता है कि नहीं जानता है? जानता है, क्योंकि उसी के अंदर रहता है। पर क्या मछली अगर बोले कि मैं समुंदर को जानता हूं, क्या आपको लगता है रियली वो सारा समुद्र को जानता है? वो उतना जानता है जितना एरिया में वो रहता है, घूमता है। समुद्र तो उतना नहीं ना, उससे बड़ा है। आप भारत में रहते हो या अमेरिका में रहते हो, आप कहते हो मैं अमेरिका को जानता हूं, क्या सचमुच आप अमेरिका को जानते हो? आप उतना जानते हो जितना आपके आसपास एरिया, जिस जिस एरिया में रहे हो उस उस एरिया को थोड़ा बहुत जानते हो, बाकी चीजों के बारे में सुपरफिशियली जानते हो। क्या आप अमेरिका में कितने तरह के क्यूजिन से खाना है आपको पता है? इंग्लिश लैंग्वेज कितने तरह से बोली जाती है अमेरिका में आपको पता है? नहीं पता है। तो हम जो भी जानते हैं, जब भी मैं दावा करूं मैं जानता हूं, गुरु क्या कहता है? तुम जरूर थोड़ा सा जानते हो। और ब्रह्म तो सर्वव्यापक है। तुम अगर इवन आप रियलाइज्ड कर भी लिया, उस ब्रह्म को तुमने रियलाइज किया, और क्या किया कि वो सब जगह है, सब जगह है, तुम कैसे देखोगे सब जगह है? तुम सूरज में देख पाओगे सूरज को? दूसरे गैलेक्सी में तुम क्या देखोगे? वो ध्रुव के तरह, पुराण की जो ध्रुव की कहानी होती है ना, वो जंगल में जाता है, सांप में भी देखता है उसको, भगवान को, वो वो शेर में भी देखता है, पेड़ में भी देखता है। मतलब तुम जहां जहां जाओगे, जिन जिन चीजों को जानते हो, उन उन चीजों में तुम्हें परमात्मा दिखाई देगा। पर क्या परमात्मा इतना ही है? नहीं है ना, उससे भी ज्यादा है। तो तुम जितना भी जानो वो दब्रम एव, वो थोड़ा सा ही जानोगे, उससे ज्यादा क्या जानोगे? वो तो बहुत व्यापक है। इसीलिए इसका मतलब क्या है, तुम कभी भी ब्रह्म को समग्रता से, समग्रता समझते हैं, होलिस्टिक वे में जान ही नहीं सकते हो। तुम जब भी जानोगे कुछ टुकड़ा जानोगे, थोड़ा सा जानोगे। इसीलिए जो पुरुष सूक्त में, जो लास्ट टाइम हम Vedant दर्शन में वो मंत्र कोट किया था, त्रिपादस्योर्ध्वम पादोस्य इह अभवत पुनः, वो जो कहता है, वो जो पुरुष है परमात्मा, उसका सिर्फ एक क्वार्टर इस सारा संसार में है, त्रिपाद, उसका थ्री क्वार्टर्स ऊर्ध्वम ऊपर है। ऊपर मतलब आपको जब कोई चीज समझ में नहीं आता है आप क्या बोलते हो? जो ऊपर ऊपर उड़ गया। <laughs> Beyond. What is that beyond? Beyond of my knowledge. My means तुम्हारा हमारा नहीं। जिस ऋषि ने उस ब्रह्म को जाना, जिसने सचमुच उस ब्रह्म को रियलाइज किया, उसके लिए सिर्फ अगर वो सारे ब्रह्मांड को भी जान ले तो भी वो सिर्फ उसका वन क्वार्टर ही जान पाएगा। तीन पाद तो ऊर्ध्व में ऊपर ऊपर उड़ जाता है। हम्म? तो इसीलिए जो भी दावा करता है मैं उस ब्रह्म को जानता हूं, वो बहुत थोड़ा सा जानता है। और जब भी तुम्हें लगे कि मैं जानता हूं, मीमांस्यमेव तत्, you need to think again, you need to deliberate again. क्या जो तुम जानते हो, जिसको जान के दावा करते हो कि मैं जानता हूं, क्या सही में वही ब्रह्म है? अगर वही ब्रह्म होगा, तुम कहते हो मैं जानता हूं, फिर तो वो ब्रह्म हो ही नहीं सकता, क्योंकि तुम कैसे सारे ब्रह्म को जान लोगे? तुम एक लिमिटेड पर्सन हो। Then you need to think again and again. या तो तुम अपने ज्ञान के बारे में सोचो, क्या ये कच्चा तो नहीं है, या उस ब्रह्म के बारे में सोचो, कहीं तुम किसी गलत चीज को तो नहीं जान लिया। नदी को हमेशा लगता है मैं समुंदर को जानता हूं, क्यों? वो समुंदर में मिल जाता है। पर नदी उतना जानता है जितना डेल्टा है, जितना वो समुद्र, नदी और समुद्र की, की जो जो यूनियन है, उससे ज्यादा समुद्र को क्या जानेगा वो। हमारी सब यही अवस्था है। ठीक है, अगला श्लोक मंत्र लेते हैं। नाहं मन्ये सुवेदेति नो न वेदेति वेद च, यो नस्तद्वेद तद्वेद नो न वेदेति वेद च। न अहम मन्ये, मैं ऐसा, न मतलब निगेशन नहीं, वेद मतलब जानना, ध्यान रखिए, वेद मतलब जानना, मन्ये मतलब मानता हूं। मैं ऐसा नहीं मानता हूं कि सुवेद मैं उसको अच्छी तरह जानता हूं। मैं ये भी नहीं मानता हूं कि मैं उसको नहीं जानता हूं। देखो आप परेशान होंगे, हमारे में से जो उसको जानता है वो बिल्कुल नहीं जानता, और जो हमारे में से उसको नहीं जानता वो जरूर जानता है। ध्यान दीजिए क्या प्रॉब्लमेटिक वर्ड है।
मुझे नहीं लगता है कि मैं उसको ठीक ठीक जानता हूं, अच्छी तरह जानता हूं, और ये भी मुझे नहीं लगता कि मैं उसको नहीं जानता हूं। हमारे में से जिसको लगता है कि वो उसको जानता है वो तो बिल्कुल नहीं जानता, और जिसको लगता है मैं नहीं जानता हूं वो जरूर जानता है। मुझे नहीं लगता मैं जानता हूं। क्यों? क्योंकि मैं कैसे मछली कैसे दावा करेगा, मछली समझते हैं फिश, कि मैं इस ओशियन को जानता हूं। पर प्रॉब्लम है कि मछली ये भी कैसे बोलेगा कि मैं मच, मैं समुंदर को नहीं जानता हूं। फिर आप कहोगे आप झूठ बोलते हो, समुंदर के अंदर रहते हो, कहते हो मैं समुंदर को नहीं जानता हूं। मैं ये नहीं बोल सकता कि मैं समुंदर को नहीं जानता, पर मैं कैसे बोलूं कि मैं समुंदर को जानता हूं? समुंदर कितना बड़ा, और मैं मैक्सिमम एक माइल, दो माइल, दस माइल टूर करता हूं। मैं कैसे बोलूं कि मैं ब्रह्म को जानता हूं जो सर्वव्यापक है? मैं अगर बोलूं जानता हूं तो फिर मैं उसकी होल को जानता हूं, जो उसकी तीन पाद छुपा हुआ है, अनसिन, अन अनडिस्क्राइबेबल है, अननोएबल है, अव्यक्त, वो मैं कैसे बता पाऊंगा? पर मैं ये भी नहीं कह सकता कि मैं नहीं जानता हूं, क्योंकि मैंने रियलाइज किया है। यहां ऋषि कह रहा है, हम और आप नहीं कह रहे हैं। Upanishad पढ़ने वाला रीडर नहीं कह रहा है, वो रियलाइज्ड पर्सन कह रहा है। मैं कैसे बोलूं कि मैं नहीं जानता हूं, फिर झूठ बोलूंगा, क्योंकि मैंने तो उसको रियलाइज किया है। पर इसका फिर सजेस्टिव मीनिंग क्या होगा, व्यंग्यार्थ? वो तो चलो ठीक है, आप तो घुमा फिरा के बात करते जा रहे हो, फिर कंक्लूजन क्या है, सजेस्टिव मीनिंग, सजेशन क्या है? सजेशन है मैं जान जितना भी जानता हूं, वो फर्स्ट मंत्र की कंटिन्यूएशन, वो इतना कम है कि मैं दावा नहीं कर सकता हूं कि मैं उसको अच्छी तरह जानता हूं। अगला मंत्र क्या? यो न वेद यो नस्तद वेद तद वेद नो न वेदेति वेद। और हमारे में से जो जानता है वो नहीं जानता, और जो नहीं जानता है वो जानता है। ये वाली तो समझ में आई। जो जिसको ये लगता है कि मैं जानता हूं वो डेफिनेटली नहीं जानता। क्यों? तुम अगर सचमुच जानते, तुम्हें पता होता कि ज्ञान कितना ज्यादा है और तुम कितना कम जानते हो, तो तुम कभी नहीं दावा कर सकते हो कि I am an expert. हाँ, relatively I am expert. Relatively मतलब मान लीजिए मैं स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं एज ए टीचर, आप एक कॉलेज में इंटरव्यू देने गए कि बच्चों को पढ़ाना है, फिजिक्स आपको आता है, और आप ब्रह्मज्ञानी बन के बोले नहीं आता है, <laughs> फिर कहेगा जाओ घर बैठो, क्या करोगे यहाँ। <laughs> तो सोसाइटी में रहते हुए हमें जो आता है, वो जो हमें फील होता है कि हमें आता है, वो रिलेटिवली हम उसको बात करते हैं। रिलेटिवली मतलब स्टूडेंट्स के कंपैरिजन मुझे ज्यादा आता है, या दस बाकी दस लोगों के कंपैरिजन मुझे थोड़ा ज्यादा आता है। इसीलिए मैं डे टू डे लाइफ के व्यवहार में मैं बोलता हूं कि मैं जानता हूं, पर मुझे अंदर से पता है कि मैं जो भी जानता हूं वो दभ्रमेव, पहला मंत्र बहुत छोटा सा, और तुम्हें अंदर हमेशा से फील होगा मैं कुछ नहीं जानता हूं। पर अगर किसी को लगता है कि मैं जानता हूं, इसका मतलब वो कोरा मूर्ख है, क्योंकि मूर्ख ही दावा करता है कि मैं सब जानता हूं। ज्ञानी कभी नहीं कह सकता मैं सब जानता हूं, सब सब होल। और ब्रह्म को तो आप टुकड़ों में नहीं जानोगे ना, ब्रह्म को तो होल में जानोगे, जब भी जानोगे। इसीलिए जो भी दावा करता है कि मैं जानता हूं वो कुछ नहीं जानता। हाँ, जो दावा करता है कि मैं नहीं जानता हूं, जरूर कुछ जानता है। कम से कम इतना तो जानता है कि मैं जो जानता हूं it's not enough to know, so I need to know more, more and more. That's how he is saying I don't know. हाँ, अपने बच्चों को बताने के लिए उतना जानता है जितना बच्चों को बता सके, उतना जानता है जितना स्टूडेंट्स को बता सके, उतना जानता है जो इग्नोरेंट है उनको बता सके, पर एक्चुअली उतना नहीं जानता जिसको जानने के बाद कोई फील कर सके कि मैं जान चुका हूं। ये जो कहते हैं I knew, ये कभी नहीं हो सकता। मैं उतना जानता हूं जितना बाकी लोग नहीं जानते, पर मैं उसको पूरी तरह नहीं जानता।
तो तो तो, तो गुरुजी इसीलिए पहले वाले पहले वाले मंत्र में उन्होंने कहा कि अथ नु मीमांसयम।
हाँ, इसीलिए आपको सोचना चाहिए, विचारना चाहिए। You need to think, deliberate again and again. वो डेलिबरेशन क्या है, नेक्स्ट मंत्रों में उसकी क्लैरिटी ला रहे हैं। जो फर्स्ट मंत्र था वो इंट्रोडक्शन था, वो उस टॉपिक को वो प्रेजेंट कर रहे हैं कि हम क्या बताने जा रहे हैं।
और सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ में उसको मीमांसा कर रहे हैं। मीमांसा का मतलब होता है डिलिबरेशन, उसको वो डिस्कस कर रहे हैं कि जो हमने बताया आपको कहीं गलत ना लग जाए, आपको कहीं चुभ ना जाए। मैं तो इतना बड़ा ज्ञानी हूं, मैंने वेद पढ़ा, ब्राह्मण पढ़ा, अरण्यक पढ़ा, Upanishad पढ़ा, धर्मशास्त्र पढ़ा, दर्शन शास्त्र पढ़ा, खाली पढ़ा नहीं सुना, सब किया, सारी दुनिया मुझे ज्ञानी बोलता है, मुझे पद्म भूषण पद्मश्री मिल चुका है, भारत रत्न मिल चुका है, दुनिया का बड़ा बड़ा अवार्ड मिल चुका है, नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, अब फिर आप कहते हो आप कुछ नहीं जानते हो। तो वो गलत फहमी ना हो तो अगले मंत्र उसको क्लैरिफाई कर रहे हैं। ठीक है, सेकंड मंत्र समझ में आया। अब थर्ड मंत्र लेते हैं। यस्यामतं तस्य मतं मतं यस्य न वेदसः अविज्ञातं विजानतां विज्ञातम अविजानताम। सेकंड मंत्र का ये एक तरह के ट्रांसलेशन है, मतलब वही भाव है पर एक दूसरे वर्ड के साथ। यस्य अमतम, अमतम जिसका अंडरस्टैंडिंग है, मतम मतलब हिंदी में बोलते हैं ना ये मेरा मत है कि ऐसा होता है, मत मतलब माय ओपिनियन, माय थिंकिंग, जिसका ये ओपिनियन है या मानना है इसको कहते हैं मतम। अब यहाँ इसका भाव है जिसको ऐसा लगता है कि वो इसको ठीक से अंडरस्टैंड नहीं करता है वो जरूर थोड़ा जानता है। विज्ञानी ज्ञानी लोगों के लिए ये अननोन है, अज्ञानी लोगों के लिए ये नोन है। ये तो और इंटरेस्टिंग है। कहते हैं जो विजानताम, जो विज्ञानी लोग हैं ना, जो नॉलेजेबल लोग हैं, उनके लिए तो ये अननोन है। ऐसा नहीं कि वो नहीं जानते, वो आगे भी नहीं जानने वाले। और जो अज्ञानी है, जिन जो नहीं जानते हैं, उनके लिए ज्ञान है, ओपन डोर है। ये ज्ञानी अज्ञानी को ठीक से समझेंगे। जिसको हम ज्ञानी मानते हैं, Upanishad उसको अज्ञानी मानता है। इसीलिए ये जो आपको समझने में हमें प्रॉब्लम हो रहा है ना कि Upanishad ऐसी भाषा, ऐसी लैंग्वेज क्यों यूज करता है, उसका प्रॉब्लम है कि नॉर्मल सोसाइटी में जो एक नॉलेजेबल व्यक्ति का जो डेफिनेशन है स्क्रिप्ट Upanishad में ठीक इसका अपोजिट है। आप किसको बड़ा ज्ञानी मानते हैं? मान लीजिए मैं आपको किसी टॉपिक पर बोल रहा हूं, कर्म सिद्धांत पर बोल रहा हूं, तो मैं आपको समझा रहा हूं, आपको समझ में आ रहा है। मैं आपको कोटेशन दे रहा हूं वेद के, अलग अलग शास्त्रों के कोटेशन दे रहा हूं, अलग अलग कल्चर के कोटेशन दे रहा हूं, स्क्रिप्चर्स की कोट कर रहा हूं और लॉजिकली समझा रहा हूं। आप कहेंगे आप ज्ञानी हैं। Upanishad कहता है वो ज्ञानी नहीं, मूर्ख नहीं कहता है। मतलब अगर Upanishad की भाषा को मैं एक फॉर्म दूं, वो कहना चाहता है कि वो तोता है। तोता जानते हैं, पैरट है। अब वो कहानी सुनी होगी तो बार बार सुनेंगे तो मजेदार कहानी होती है। <laughs> तो एक जो बहेलिया, जो चिड़िया पक्षी पकड़ के जो बेचने वाला होता है ना, जो बर्ड्स को, बर्ड कैचर जो होते हैं, वो बर्ड्स को लाते हैं, फिर पकड़ के बाजार में बेचते हैं। तो जो तोता, तोता जानते हैं, पैरट, तो वो पैरट्स को पकड़ के लाता था एक शिकारी और बाजार में बे, बेचता था, पिंजरे में रख के लोग खरीद के लेते थे। तो एक बड़ा भला आदमी, आपके तरह कोई होगा भला व्यक्ति, जेंटलमैन या जेंटलवुमैन, तो उसको ये दर्द हुआ कि देखो ये बर्ड्स हैं, छोटे छोटे प्राणी हैं, उनको फ्रीडम चाहिए, उनको आप पिंजरे में बंद करके रखते हो, फिर घर में जिंदगी भर पिंजरे में रहते हैं, और it's not a good thing. तो उसने सोचा कि मैं इनका भला करूंगा, मैं इनको कि ये तोते हैं, हाँ मैं इनको एजुकेट करूंगा, इनको सिखाऊंगा। तो उसने सारे तोते, दस पंद्रह जो भी तोते थे वो सब खरीद लिया पैसे दे के, घर ले गया, ले करके उनको ट्रेंड किया। क्या शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। तोतों को सिखाया। दो चार छह महीने आठ महीने के बाद सब तोता सीख गए। अब तोता बोलते, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। वो बड़ा इनोसेंट अच्छा आदमी, इनोसेंट व्यक्ति, उसको लगा अब मेरे तोते जो है एजुकेटेड हो गए, एजुकेटेड, अंडरलाइनिंग एजुकेटेड, एजुकेटेड हो गए, अब वो ट्रैप्ड नहीं होंगे। तो गया और बाहर जाकर के तोतों को खुला छोड़ दिया। जाओ आप, you are you are educated parrots, आपको कोई नुकसान नहीं करेगा।
तो तोते उड़ते हुए गए, वहीं से गए, और ऐसा नहीं कि दस दिन के बाद ऊपर से देखा एक जगह वही जाल बिछा हुआ है, दाना डले हुए हैं। तोते नीचे उतरे गाना गा करके, जो एजुकेशन मिला था, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। गाना गाते गाते वो जाल में बैठे और दाना भी चुगे। अब जाल में फंस चुके, अब भी तोते गाना गा रहे, <laughs> वही गाना। तो शिकारी जब शाम को आया तो देखा कि ये तोते गाना गा रहे, और उसने सुना तो उसको प्रॉब्लम हुआ, अच्छा ये तोते तो एजुकेटेड हो गए भाई, अब तो फंसेंगे नहीं। इनको पता लग गया कि भाई शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, इसका मतलब अब तो वो फंसेंगे नहीं। पर जब पास जाकर देखा सबके सब जाल में फंसे हुए हैं। सबको उसने निकाला, बाजार गया। अब उस शिकारी के पास बाजार में दो तरह के तोते हैं, इलिटरेट तोते एंड एजुकेटेड तोते। इलिटरेट तोते का कीमत है पचास रुपए और एजुकेटेड तोते का कीमत है पांच सौ रुपए। लोग खुशी खुशी ले रहे, ये एजुकेटेड तोता है, सुना भाई सुना, जो पढ़ के आए हो सुना, तो सुनाता है। लोग पचास के जगह पांच सौ दे के ले जाते हैं। ये तोता इसको कुछ नहीं आता है, खाली कहीं कहीं करता है, इसके लिए कोई पैसा नहीं, पचास रुपए। <clears throat> हमारे सोसाइटी में जिसको हम एजुकेटेड या नॉलेजेबल लोग कहते हैं, वो एजुकेटेड तोते हैं। इलिटरेट लोगों से इनमें क्या डिफरेंस है? इनका कीमत ज्यादा है। जो इलिटरेट व्यक्ति, उसकी सोसाइटी में जो वैल्यू है, अगर वो पंद्रह डॉलर पर आवर है, जो एजुकेटेड है उसका डेढ़ सौ डॉलर पर आवर होगा। बहुत एजुकेटेड होगा तो उसको ढाई हजार डॉलर भी पर आवर हो सकता है। तो वैल्यू एड हुआ। पर अगर आप वो हाईली एजुकेटेड, थोड़ा एजुकेटेड, बिल्कुल इलिटरेट, तीनों को साथ बैठा हो, तीनों ही झूठ उतना ही बोलते हैं। जितना इलिटरेट झूठ बोलता है उतना एजुकेटेड ही झूठ बोलता है। जितना ये गुस्सा करता है उसको भी उतना ही गुस्सा आता है। ये जितना ये जो फॉल्स कॉल से ट्रैप्ड होता है, आता है ना आजकल काफी फॉल्स कॉल्स आते रहते हैं जो आपको, वो एजुकेटेड आदमी भी उतना ही ट्रैप्ड होता है।
फर्क क्या है? वो प्रोफेशनल नॉलेज रखता है, ऐसा नॉलेज जिससे उसके लाइफ में वैल्यू एड हो सके, पर वो एजुकेशन रियलाइजेशन में नहीं है। इसी तरह वेद, Upanishad, दर्शन शास्त्र सब पढ़ा हुआ व्यक्ति भी उस एजुकेटेड तोते की तरह होता है जो इन शास्त्रों को, आत्मा और ब्रह्म से रिलेटेड शास्त्रों को नहीं जानता, वो इलिटरेट तोता है। जो इनको जानता है वो एजुकेटेड तोता है इस फील्ड में। तो इस फील्ड में जो एजुकेटेड तोता है उसका वैल्यू थोड़ा बढ़ गया, उसको ज्यादा रिस्पेक्ट मिलेगा, ज्यादा पैसा में जो भी मिलेगा कुछ ना कुछ ज्यादा मिलेगा। और जो नहीं जानता है उसको कम मिलेगा, कुछ नहीं तो वो स्टूडेंट बन जाएगा, दूसरा टीचर बन जाएगा। हो गया ना वैल्यू ऐड।
हम्म, हम्म।
बाकी दोनों पर है ही एक ही नाव में, दोनों को कुछ नहीं पता इन रियलिटी, तोते की तरह। तो प्रॉब्लम कहाँ है होता है जब हम बुकिश नॉलेज को, मतलब मैं इसको थोड़ा और क्लियरली बताऊं, जो नॉलेज हमने बाहर से एक्वायर किया वो ज्ञान नहीं, वो इंफॉर्मेशन है, नॉलेज नहीं। नॉलेज वो जो आपने खुद रियलाइज किया या एक्सपीरियंस किया। तो ज्ञान का जो डेफिनेशन हमारे यहाँ शास्त्रों में होता है वो सुनिए। मतलब कहते हैं ना, नॉलेज को डिफाइन कैसे करोगे, किसको ज्ञान कहते हैं? तो कहते हैं यथार्थानुभव ज्ञानम। शब्द ध्यान दीजिए, यथार्थ अनुभव। अनुभव मीन्स एक्सपीरियंस, रियलाइजेशन। अगर कोई मैटेरियल चीज है यू एक्सपीरियंस इट, अगर कोई स्पिरिचुअल चीज है यू रियलाइज इट। बट अगर सिंगल वर्ड में बोले फर्स्ट हैंड नॉलेज, और खाली इतना नहीं, फर्स्ट हैंड नॉलेज नहीं, यथार्थ। और वो नॉलेज यथा अर्थ, वो जैसा है वैसा ज्ञान आपको होना चाहिए। मतलब कभी-कभी हम फर्स्ट हैंड नॉलेज भी गलत लेते हैं। जैसे कोर्ट में बहुत होता है इस तरह के केस। कहीं कोई आ, वो क्या कहते हैं जेनोसाइड हुआ, हत्या हुई, और हत्या होने के बाद आप पहले व्यक्ति हैं जो अंदर गए, देखा एक आदमी फ्लोर पर पड़ा हुआ है और एक आदमी के हाथ में छुरा है और उसकी बॉडी में खून है, छुरे में भी खून है। आपने देखा, डायरेक्ट देखा, आपने क्या कहा? इसने मारा है। कोर्ट में पता चला इसने नहीं मारा, मारा और किसी ने। आप कहोगे झूठ है, मैंने तो खुद देखा है। तुमने क्या देखा? तुमने देखा एक आदमी खड़ा है डेड बॉडी के पास, उसके बॉडी में ब्लड है, ब्लडी छुरी छुरी है, मारते हुए नहीं देखा। चलिए इससे भी ज्यादा आपने और ट्रूथ के क्लोज थे, वो क्या था कि आपने देखा आदमी पड़ा हुआ है, एक आदमी उसके सीने में एक छुरी निकाल रहा था, वो सीने में छुरी है, पकड़ रखा है, आपने नहीं देखा निकाल रहा था कि मार रहा था, छुरी पकड़ रखा है। तो आपने कहा मैंने देखा वो मार रहा था, छुरी घुसा रहा था, ये घुसा रहा था आपने ऐड किया, आपने देखा कि वो छुरी पकड़ा हुआ था, पर आपने अज्यूम कर लिया, क्योंकि ये इसी तरह ह्यूमन बीइंग नॉलेज ग्रहण करता है। ध्यान रखिए, इसी तरह इंसान ज्ञान लेता है। तो मैं जानता हूं, जो प्रवचन देता हूं या क्लास में पढ़ाता हूं, मैंने कुछ बोला हुआ कुछ होता है, जब मेरे से डिस्कस करता है वो व्यक्ति, कहता है आपने ऐसा कहा और मैंने जिंदगी में भी ऐसा नहीं बोलूंगा, पर उसको लगता है मैंने ऐसा बोला। तो क्या होता है, आप चार वर्ड सुनते हैं, दस वर्ड आपके अंदर होता है, पहले से प्री प्री फीड होता है, आप बाकी चीजें सुनते नहीं है, उसको कनेक्ट करके मीनिंग निकाल देते हैं। हत्या कैसे होता है, आपको पहले से प्री ट्रेनिंग, आपको प्री ट्रेंड आपका माइंड है, तो आपने देखा एक आदमी पड़ा हुआ है, उसके सीने के अंदर छुरी है, खून निकल रहा है, दूसरा आदमी पकड़ रखा है, तो आपने बाकी सारा मीनिंग निकाल दिया कि इसने मारा है। पर क्या पता पहले कोई मार के भाग गया, दूसरा आदमी बचाने आया और छुरी को निकाल रहा हो, बेचारा इनोसेंट, पता नहीं हो कि भाई निकालना नहीं चाहिए या निकालना चाहिए, जो भी हो। सो that's how हम हमारा ज्ञान होता है। तो जो आपने जाना वो सही होता है, ऐसा नहीं है, इवन फर्स्ट हैंड भी हो। तो प्रॉब्लम क्या है, खाली फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस करना ही ज्ञान नहीं है। First hand experience as it is हो। अगर आग गर्म है तो आपको गर्म फील हुआ तो सही ज्ञान है। आग गर्म है कि नहीं उसको जानने के लिए तीन चीजें हैं। पहली चीज, आपने खुद हाथ डाल के हाथ जला के देखा।
नंबर टू, आग आपको गर्म लगा, कभी कभी ठंडा आग भी हो सकता है। आजकल तो काफी सारे वो आते हैं ना जो वो वो जलता हुआ दिखता है, पता नहीं उसको क्या कहते हैं, जो पर आग होता नहीं है पर जलता हुआ दिखता है ना, है ना, आ, वो जो टेक्निक होता है मुझे याद नहीं उसको क्या कहते हैं आप। तो तो आप कहोगे देखो ये आग जल रहा है और आपने हाथ डाला, देखो आग तो ठंडा होता है। <laughs> आग गर्म होना चाहिए। अगर आपको आग में हाथ लगाया, गर्म में आग एक्चुअली जैसा है वैसा फील नहीं हुआ तो आप गलत हो। तो ज्ञान की डेफिनेशन है जो जैसा है उसको उसी तरह रियलाइज करना ज्ञान है। बाकी सब Upanishad की भाषा में ज्ञान नहीं है, सेकंड है नॉलेज, आप कह सकते हैं वो इंफॉर्मेशन है। और इंफॉर्मेशन जितना ज्यादा कलेक्ट होता है, एक्सटर्नल जो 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 बाहरी दुनिया से जो आप एक्वायर करते हो वो नॉलेज नहीं, वो इंफॉर्मेशन वो इकट्ठा होता है तो आपका ईगो बढ़ता है, आपका वैल्यू बढ़ता है, फाइनेंशियल वैल्यू बढ़ता है, सोशल वैल्यू बढ़ता है, हर तरह के वैल्यू बढ़ता है। पर ये सब एक्सटर्नल वैल्यू है, अंदर का वैल्यू जीरो होता है। इसीलिए डॉक्टर भी उतने ही बीमार पड़ते हैं जितना रोगी बीमार पड़ता है, क्योंकि डॉक्टर का सारा मेडिकल ज्ञान एक्सटर्नल ही है। अगर वो उसको खुद प्रैक्टिस में ले आए तो कोई भी डॉक्टर बीमार ना पड़े, क्योंकि ज्यादा तो वही जानता है। पर ऐसा नहीं, वो भी खूब सोडा पीता है, वो भी जाकर के मेडिकल के बाद क्लब में जाकर के दो चार पेग लगा देता है, वो भी वो भी रात को दो बजे तक सोता नहीं है, फिर कहता है जी माइग्रेन हो गया, फिर वो खुद मेडिसिन खाता है, पर उसको पता है माइग्रेन कैसे होता है। ये ध्यान रखना, ये बेसिक चीजें हैं ये kenopanishad की भाषा को समझने के लिए। जिसको हम ज्ञानी समझते हैं Upanishad उसको ज्ञानी नहीं समझता। तुम्हें अगर लगता है तुम जानते हो, तुम सिर्फ किताबों से जानते हो, सुन के जानते हो, पचास लाखों किताबें पढ़ के जानते हो, मीडिया से जानते हो, यूट्यूब से जानते हो, वो ज्ञान तो उसकी भी जरूरत है। ये ये इसका अर्थ ये नहीं कि उसको कोई क्रिटिसाइज कर रहा है, उसकी भी जरूरत है, पर वो ज्ञान नहीं है, वो रियल नॉलेज नहीं है।
यस्या मतम, और जो ठीक ठीक जानता है कि मैं नहीं जानता हूं, मैंने सिर्फ इंफॉर्मेशन इकट्ठा किया है, वो जरूर जानता है। कम से कम उसको पता है ब्रह्म क्या है, वो आत्मा क्या है, उसको जानने की तरीका क्या है, और मेरी क्या एबिलिटी है, और मैंने जो जाना वो क्या है। इसका मतलब वो ट्रैक पर तो है, फर्स्ट ग्रेड में भी हो पर सही रास्ते पर है। और जिसको लगता है मैं जानता हूं, वो कुछ नहीं जानता, वो सिर्फ इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर रखा है तोते की तरह, और कुछ नहीं। इसीलिए कहा ज्ञानी लोगों के लिए वो अननोन है। अच्छा, वो कभी जान भी नहीं सकता। वो क्यों नहीं जान सकता कभी? क्योंकि वो ऑलरेडी ये अज्यूम कर रखा है कि मैं जानता हूं। और शुरू में हमने डिस्कशन किया ना, जब आपको ये लगने लग जाए कि मैं जानता हूं, आपने सारे डोर्स बंद कर दिया, अब कोई डोर खुलेगा ही नहीं तो कहां से जाएगा? इवन आप सुनते भी हो समझ में नहीं आएगा, पढ़ते भी हो कुछ जाएगा नहीं अंदर। और जो अभी भी जिसको लगता है मैं नहीं जानता हूं, अभी भी वो ट्राई करेगा जानने की। इवन नहीं जानता है उसके लिए रास्ता खुला है। बात समझ में आई? अभी भी आप जान सकते हो, नहीं भी जानते हो, इट्स ओपन डोर। हवा अभी नहीं चल रहा है, पर हो सकता है जब चले तो तुम्हें हवा मिलेगा। पर अगर तुम्हारे खिड़की दरवाजे सब बंद है, हवा चले ना चले तुम्हें कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि तुम्हें लगता है मेरे घर के अंदर इनफ हवा है, मुझे और जरूरत ही नहीं है। कभी नहीं मिलेगा।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।